जातकों का नाम जो होता है S शुरू होता है तो आपकी राशी जो होती है मित्रों कुम्ब बनती है और कुम्ब राशी के शनी की मूलत्रिकोर राशी हो आप यानि शनी की सरवसेस्ट राशी है न्याई के देवता की ये लोग थोड़े सूस्थ होते हैं परंतु हर काम में सफ बढ़े सुदर होते हैं तो चलिए जानते हैं कि इनिके लिए कौन सी तारीक और कौन सी खुश्कवरी मिलने वाली है 2024 में इस डेट विल बी दा स्पेशल फोर यू आपकी जो राशीय कुम है बता दिया दोस्तों ने तो देखे सूर्य देव जो है पहले खुश्कवरी सूरी देव के ग्यारवे भाव में एंटरी करने वाले हैं 2024 में जो आपको सुफ पलो की प्राप्ति करना आना शुरू कर देगा पंदरा प्रैल से लेकर पंदरा मार्च तक आपको जबरदस्त उच्पदों की प्राप्ति होने वाली है अगर किसी कॉम्पिटिटिव एक्जाम की प्रिकेशन कर रहे तो आपको उच्पद प्राप्त होने वाला है इसके साथी 15 जुलाई से 15 अगस्त तक आपको सुफ समाचार मिलने शुरू हो जाएंगे आपको चारो तरब से खुशया है खुशया मिलने वाली है 15 नमबर से लेकर 15 दिसमबर तक आपके लिए खुशकबरियों का दोर शुरू हो जाएगा यानि आपको आर्थिक रूप से आपके पारिबारिक मामलों में आपके करियर के मामले में खुशकबरी देखने को मिलने वाली है साथी 15 दिसमबर से 31 दिसमबर तक का समय आपके लिए गुल्डन रहने वाला है खुश्खबरी नम्बर दो देखे आपको स्वास्टे की बात करी जाए तो ये Smith दिस सुभागे शाली रहने वाले हो 2024 के माम दो स्वास्टे समबदी परेशानियां आपको नहीं होने वाली है तमाम तरह की बिमारियां जो होती है वो आपको बिल्कुल नहीं होने वाली है, काफी अच्छा रहने वाला है आपके लिए समय, खुश खबरी नंबर तीन की बात करें, तो कुम राशी या फिर S लेटर से जिन राशिक जातकों का नाम शुरू होता है, उनी के लिए गुरू की दसा जो है, सुर्वात के चार महीने, यानि अपरेल तक शादी का योग तगड़ा मना हुआ है, यानि आपकी शादी होकर रहेगी मित्रो, जो बैचलर है, वो रेडी हो जाए, सादी करने के लिए, सूरिय खुद देखेंगे आपके मैरिडर लाइफ को, और सूरिय मंगल की सुब परभाव आपको मिलना शू हो जाएगा, और में मांगली कारी प्राराम होंगे, खुशी नंबर तीन की बात करूँ, तो राहु महाश्य आपके छटे वाव में इच्छाव की पूरती कराएंगे, देखें जब राहु जो होता है, पापी घ्रे, जब शिक्स हाउस में बैट जाता है, तो समझलो कि रंग से राजा बना दे तो यहाँ पर देखें, छात्रों के लिए काफी अच्छा सुब समय रहने वाला, 2024 में स्टेटस ओफ एजुकेशन की बात की जाएं, तो बहुत खास तोर पर रिसर्च करने वालों को, या फिर कोई बड़ी पद के लिए अगर आपने आविदन किया है, आप किसी बड़े आपको क्रेक्टर ना चाहते, कॉम्पेटिट इग्जाम की प्रिपेशन करने तो आपको बेजोड सफ़ता मिलेगी, खुशकपरी नंबर पाच की बात करूं, तो आपको पने माता-पिता से बहुत धन मिलने वाला है, प्रोपर्टे के मामले में बहुत जादा आपके जादी बाला ये समय